प्रस्तूत गर्ने रा प्रस्तूत टिलाई संतुलित बनावने हमरो प्रतिग्यां हो यही प्रतिग्यां पूरा गर्ने खरो प्रयासो अप्रेस्टान बेग नियुज जनसर रुकार का हरेक बिशेलाई हमें बिग नियुज बनाव सो रहरेक बिग नियुज को अंतर कथाख होज दै दर्सक का गाड़ी अफ्रेस्टान गर्शो फरक समाशार गवहीरो समाशार दिने हमरो प्रयास निरंतर जारी छड़ाँ लामु समय देखी अध्यारो मा बसन विवस नेपाली जनता को मुहार मा तिती बेला चमक आयो जती बेला नेपाल विद्धूत प्रादिकरण ले देश फर लोड़्स्रेडिंग को अंत्य भायको गोशना गर्यो नेपाल विद्धूत प्रादिकरण मा दुई बरस पहिली कारेकारी निर्देशक मा कुशल ब्यवस्थापक कुलमान गिसिंग आये पसी लोड़्स्रेडिंग को अनंत कथामा ट्विस्ट आउन थाले कुथियो नेपाल को नेपाल गंज भने लोडशेडिंग को मार मां परिने रहे को दियों। नेपाल को नेपाल गंज भने लोडशेडिंग को मार मां परिने रहे को दियों। नेपाल गंज भने लोडशेडिंग काईम राखदा सर्वसाधरन होरली सास्तिपाय का संद। देशलाइने लोडशेडिंग मुक्त गोशना गरेको विधूत फ्राधिकरणले माग अनुशार विधूत उपलब्ध गरावनों नसक्दा नेपाल गंज मां अगोशित लोडशेडिंग जारी नैसा। गर्मी मौसम मा नेपाल गंज छेत्र मा विधूत को माग वहत्ते बढ़ने तर माग अनुशार आपूर्ती कम हुनाले केही बर्षयेटा लोडशेडिंग उच्चा रहेको थियो। केही समय अगी देश भरने लोडशेडिंग मुक्त घोशना गरिये पनी नेपाल गंज को लोड बेवस्थापनतीर विधूत प्रादिकरण को ध्यान पुगेको शाईना। परदो गर्मी मा अघोसित रूप मा लोडशेडिंग हुनाले जन जीवन कस्ट कर बनेको छा। नेपाल उधुग वाइंट जे महासंका पुर्वक केंद्रिय सदश्यत था स्थानिय वासिंदा धामोतर आचारियले चरको गर्मी मा हुने लोडशेडिंगले सास्ती भायको बताउँ छान। जिसको मार मा हुने खाने बरगा भन्दा पनी निम्नवर सामान्ने परिवार हरू गर्मी मा लोडशेडिंग को मार मा परेको उनको भनाईशा। उद्धोक कलकार खानार जन संख्या बड़े र विद्धूत को माग बड़दई जान थाले पसी कही बर्षा पहिले बाट गर्मी बड़े संगई। अघोसित लोडशेडिंग हुन थाले को हो। गर्मी मा पसीना चुहाँदेई लाम समय सम्मा पंखा को हावा बिनाने समय बिताउन बाध्य हुनु पर्षा यहांका बासिन्दा। उखर माउलो गर्मी का कारण बाने सरू। गर्मी समय मा राम्रो संग निदाउन समेच सक्दाइनान। यो गर्मी एस्तोच हागी अत्याधिक मान्चेको अहले को गर्मी को चाप बनने होने राती बत्ती चाईना बोल्डेज ले मोटर बनी चल्दानान पंखा चल्दानान त्रीच चल्दानान। नेपाल सरकार को आमी बागे जिल्ला बाशिले के अबराद करे गोरेशम द्रस्तोच हामला आभास परकट भाईरा आखेको चल्दानान। उखर मावलो गर्मी मा आज़ा भली दैनिक चार घंटा सम्मा नेपाल गन्ज बासिले ऑगोशित लोडशेडिंग खेपनु परचा। युषको मार मा सबे भन्दा बड़ी निम्ने इसतरखा मानी सरुप परेका सन। चरको गर्मीमा नेपाल गंज बासी देखी उध्धो कलकार्खाना समेत लोडशेडिंग को मार मा परने गरेगा शन। एका तिरा लोडशेडिंग का कारण उध्धो घर को उत्पादन लागत पड़ेको सा भने और को तिरा चिनचिन मा बिद्धोत जाने समस्याले मेशिन बिग्रनुका साथे कच्चा पदार्था खेरा गईरु हैको सा मैट्रिक्स उर्ट इंडस्ट्रीज का प्रमु गिरी राज भुशालने लोडशेडिंग का कारण उध्धो घरुले ठूलो च्यति बिहर नुपारेगो गुनासो पक्षन लीद्वार टेले कि टिरुष है कि लहजेड़् मेशिंग तो च्यति का엔ने सम chilंग गवब का मैशिगे का क्ष़िग के कि अगजदिधगो पक्ष बिग्रस़् गशफा उवाद़ियर sama को मैश्बर टिच्ट ँछा वे वेरु इंडस rus प्तुों बिष्गक तामु रई संग् बिजुली भायको समय मा समेत लोग वोल्टेज ले सेवा ग्राहीलाई सास्ती दिने गरेको सा। उने गरे विध्युत आपूर्ति को वेवस्ता मिलावना नेपाल गन्स भासी आगरहा करसन। ABC reporter पुश्ण ओली नेपाल गन्स। पस्तिम नेपाल को मुख्या ब्यापारी केंद्र हो नेपाल गंज। कहिले लोड गंज। नेपाल गंज।